हेलो स्टूडेंट्स, करते हैं WORKSHEET number 78 for the date third October 2020 और ये WORKSHEET है आपकी सिक्स, सेवन और एट की कॉमन WORKSHEET। स्टार्ट करते हैं आज की इस हफ्ते की लास्ट WORKSHEET और इसमें हम एक करेंगे साप्ताहिक गतिविधि। तो आप चलिए शुरू हो जाइए। प्रिय छात्रों, इस सप्ताह भी हम प्रतिदिन की तरह दो मिनट माइंडफुल करेंगे। यह काम सुबह सुबह करेंगे तो ज़्यादा अच्छा महसूस करेंगे। तो बच्चों, आप या तो वीडियो को पॉज करके और दो मिनट के लिए माइंडफुलनेस करेंगे, ठीक है। और ये काम आप सुबह सुबह रोज़ ही करें, आप बहुत अच्छा फील करेंगे। उसके बाद हम करेंगे अपनी WORKSHEET। WORKSHEET में आपको कुछ गतिविधियाँ दी गई हैं जो कि हमारे जीवन में जो उपयोगी वस्तुएँ होती हैं उनसे रिलेटेड हैं। तो चलिए देखते हैं सबसे पहली क्या गतिविधि है। हम इस बच्चों सबसे पहले घर में उपलब्ध सभी वस्तुओं की एक सूची बनानी है। तो इसके लिए आप लगभग अपने घर में नज़र घुमाइए और वहाँ देखिए कि आपको कितने सारी चीज़ें दिखाई देंगी अपने घर में। तो उन सब की आपने लिस्ट बनानी है। उसके बाद आपको एक और लिस्ट बनानी है जिसमें आप उन चीज़ों के नाम लिखेंगे जो आप रोज़ प्रयोग करते हैं। फिर एक और लिस्ट बनाएँगे जिसमें हम यूज़ करेंगे, हम लिखेंगे जो चीज़ें हम सप्ताह में एक बार इस्तेमाल करते हैं। फिर एक ऐसी सूची तैयार करें जिनको एक महीने में एक बार प्रयोग किया जाता है। एक ऐसी वस्तुओं की सूची बनाएँ जिनका प्रयोग लगभग एक साल में होता है। उसके बाद बच्चों ऐसी वस्तुओं की सूची बनाएँगे जिनका हम प्रयोग ही नहीं करते। और इन सारी सूचियों को बनाने के बाद हम एक प्रश्न का उत्तर देंगे, यदि हम प्रयोग न होने वाली वस्तुओं को न खरीदें तो इसका क्या प्रभाव होगा स्वयं पर, यानी कि हम पर, खुद पर, और समाज पर, यानी कि दूसरों पर, और पर्यावरण पर। इन सभी प्रश्नों के उत्तर देखते हैं। सबसे पहले था कि घर में उपलब्ध सभी वस्तुओं की सूची बनाएँ। तो इसमें तो बेटा बहुत सारी चीज़ें हैं और आप अपने घर में घूम के उन सारी चीज़ों के नाम लिख सकते हो। मैंने कुछ लिख दी हैं, आप इनसे भी मदद ले सकते हो, जैसे टेबल, कुर्सी, बर्तन, फ्रीज, बैग, अलमारी, किताबें, कपड़े, तेल, पानी, ये तो चीज़ें हमें रोज़ चाहिए होती हैं। पाउडर, साबुन, जूते, टीवी, मोबाइल, कंप्यूटर, चादर, कंबल, तकिया, सोफ़ा, बेड, अखबार आदि। इसके बाद हमें एक सूची बनानी थी जिसमें ऐसी वस्तुओं की सूची बनानी है जो हम रोज़ प्रयोग करते हैं। तो हमारे घर में ऐसी चीज़ें हैं होंगी जो हम रोज़ ही इस्तेमाल करते हैं, उनकी ज़रूरत हमें बार-बार पड़ती है। जैसे हमारे मोबाइल हो गए, हमें रोज़ कार्य भी करना होता है और फ़ोन में तो हम बहुत सारे काम करते हैं। टीवी, फ्रिज, पंखा, चादर, कंबल, कपड़े, जूते, तेल, आटा, मसाले, पानी भी हम लिखेंगे इसमें। फल और सब्जियां, इनकी भी ज़रूरत रोज़ पड़ती है। पढ़ाई का सामान, वो भी हम रोज़ करते हैं। और आजकल तो हमें दो चीज़ों की और ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है, मास्क और सैनिटाइज़र, साबुन, इनसे हमें बार-बार हाथ धोने हैं।
उसके अलावा जो सप्ताह में ऐसी चीज़ें हैं जो सप्ताह में एक बार प्रयोग होती हैं तो उनमें हो सकते हैं आपके पेंटिंग कलर, क्योंकि आप कभी कभी ड्राइंग करते हैं, आपका ड्राइंग का एक पीरियड होता था। इस तरीके से कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं पढ़ाई की भी, जिन्हें हम हफ़्ते में एक बार प्रयोग कर पाते हैं। सुई धागा, बैट बॉल, आप संडे को छुट्टी के दिन ही खेलने जाते हो तो बैट बॉल उसी दिन यूज़ होते हैं, या आपको जो भी खेल पसंद है। उसके अलावा आप घर में अगर कैरम खेलते हैं किसी दिन अपने सभी भाई बहनों के साथ, या मोमबत्ती जब लाइट चली जाती है तभी इस्तेमाल हो पाती है। शॉपिंग बैग जब हम हफ़्ते में एक बार सब्ज़ियाँ लेकर आते हैं और कोई शॉपिंग के लिए जाते हैं तो शॉपिंग बैग भी सप्ताह में एक बार प्रयोग होता है। फिर आपकी साइकिल है, अगर आप साइकिलिंग करते हो तो उसे आप हफ़्ते में एक बार या रोज़ जिस तरीके से आपकी ज़रूरत है आप उस तरीके से उसी लिस्ट में उसका नाम लिखेंगे। अगर आप रोज़ साइकिलिंग करते हैं सुबह तो आप रोज़ में लिखेंगे उसको। उसके बाद हमें जो क्वेश्चंस पूछे गए थे, वस्तुएँ जो महीने में एक बार प्रयोग की जाती हैं। अब सप्ताह के बाद आ गया महीने में कोई कौन सी चीज़ें यूज़ होती हैं, तो बेटा कुछ बर्तन ऐसे होते हैं जिनको महीनों में एक बार यूज़ करते हैं, जैसे पुरानी पीतल के बर्तन होते हैं या बड़ी कढ़ाइयाँ होती हैं, जब खाना ज़्यादा बनता है तो हम उनका इस्तेमाल करते हैं, मेहमान आने होते हैं तो उन कुछ बर्तनों को निकाला जाता है। खाने की चीज़ें होती हैं तो खाने की चीज़ों में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमें कम पसंद होती हैं या कभी ओकेजनली उन्हें बनाया जाता है, तो उन चीज़ों को आप लिख सकते हो। बाहर का खाना तो हम महीनों में, महीने में एक बार बाहर का खाना कभी मन कर गया तो ही खा पाते हैं, है ना। जंक फूड है तो ये कम ही भी खाने चाहिए, रोज़ नहीं खाने चाहिए, ये हमारी सेहत के लिए भी नुकसानदायक है। उसके अलावा गुल्लक है तो ये मैंने इसे लिख दिया जैसे सभी बच्चों को पॉकेट मनी मिलती होगी तो उनको आप अपने सेव करके रखते होगे, तो इसलिए मैंने यहाँ पे आप पिगी बैंक या गुल्लक लिख सकते हो। कभी कभी हमें दवाइयों की भी ज़रूरत पड़ती है क्योंकि हम बीमार पड़ते हैं, कई बार हो जाता है ऐसा, तो हम दवाई ले लेते हैं, तो महीने में कभी इसके प्रयोग होता है, साल में भी हो सकता है। कुछ ऐसे डब्बे होते हैं जिनका महीनों में ही एक बार प्रयोग होता है और कुछ कपड़े ऐसे होते हैं जिनको महीने में एक बार ही पहन पाते हैं। फिर आती हैं वस्तुएँ जो साल में एक बार प्रयोग होती हैं। तो एक बार प्रयोग होने वाली वस्तुएँ जैसे कि एक बार क्या चीज़ें होती हैं, साल में एक बार आपका बर्थडे आता है आता है या फिर कोई त्यौहार आता है साल में एक बार, तो उन चीज़ों की ज़रूरत भी तभी पड़ेगी। जैसे कि बर्थडे केक, आपकी कैप, कैंडल जो हम बर्थडे पर यूज़ करते हैं, वो जो नंबर वाली कैंडल होती है ना, वो भी। और होली के रंग हो गए, होली एक ही बार आती है, उन रंगों को प्रयोग हम तभी कर पाते हैं। दिवाली में दिए लगाते हैं, पटाखे जलाते हैं। राखी पर जो रक्षाबंधन का त्यौहार आता है उस पर राखी हम यूज़ करते हैं। उसके अलावा कुछ सजावट के सामान होते हैं जो साल में एक ही बार प्रयोग किए जाते हैं। उसके बाद अगला जो प्रश्न है कि ऐसी वस्तुएँ जिनका प्रयोग ही नहीं होता, तो हमारे घर में ना आप देखोगे कि बहुत ऐसी सारी चीज़ें मिल जाती हैं जिनका प्रयोग कभी होता ही नहीं है।
जैसे कि कुछ पुराने कपड़े पड़े रहते हैं या कुछ खिलौने हैं पुराने, कुछ डब्बे पुराने पड़े हैं, कुछ पुराने बर्तन हैं, पुराने अखबार हैं, पुरानी किताबें हैं। तो पुरानी किताबें तो आप अपने दोस्तों को दे सकते हो। अगर कॉपीज़ हैं तो पुरानी कॉपीज़ जो हैं उनको फिर हमें, हम यूज़ नहीं कर पाते हैं, उनमें एक दो पन्ने हैं तो आप रफ़ वर्क के लिए यूज़ कर सकते हो। तो पुरानी किताबें आप अपने किसी दोस्त को जो कि अब उस क्लास में हो गया है उसको दे सकते हो, अपने आस पड़ोस ढूंढिए। तो जिनको ज़रूरत है उन चीज़, उन चीज़ों को अगर हम उन्हें दे दें या फिर उनको अगर हम डी क्लटर करें, अपने घर से उनको हटाएँ, तो देखना कि बहुत सारी जगह निकल आती है। अगला जो प्रश्न दिया हुआ है कि यदि हम प्रयोग न होने वाली वस्तुओं को न खरीदें तो इसका क्या प्रभाव पड़ने वाला है हम पर, यानी कि स्वयं पर, समाज पर और पर्यावरण पर। तो यदि हम प्रयोग न होने वाली वस्तुओं को न खरीदें तो इसके ये प्रभाव पड़ेंगे। हमें देखना होगा हमारे घर में कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनका इस्तेमाल बहुत कम होता है या होता ही नहीं है और वो ऐसे ही घर में रहती हैं, पड़ी रहती हैं, तो उनका कोई प्रयोग ही नहीं है, हमें क्यों रखना है उन्हें। तो स्वयं पर हमें क्या फ़र्क पड़ता है कि हमारे पैसों की, समय की बचत होगी। हम खरीदने जाते हैं, उन पर टाइम वेस्ट कर रहे होते हैं, तो हमारे घर में भी जगह बनेगी। और समाज पर इसका क्या फ़र्क पड़ेगा, जो ज़रूरतमंद होगा, यहाँ पर ज़रूरत में त और लगाइए, ज़रूरतमंद व्यक्ति उन्हें खरीद सकेंगे और इस प्रकार हम अपने संसाधनों को भी बचाएँगे। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको प्रयोग करने के लिए पर्यावरण से किन्हीं चीज़ों को लिया जाता है और फिर उन चीज़ों को बनाया जाता है, जैसे कि लकड़ी हो गई, है ना, या फिर कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिन्हें हमें प्रयोग ही कम करना चाहिए। तो बेटा हम अगर ऐसी चीज़ों को कम प्रयोग करेंगे, किसी और व्यक्ति को उसको उस तक वो पहुंच पाएगी, वो ख़रीद पाएगा, ठीक। अगर पर्यावरण की बात करें तो श्योरली बेटा कुछ वस्तुएं ऐसी होती हैं जो पर्यावरण को बहुत हानि पहुंचाती हैं, जैसे पॉलीथीन, प्लास्टिक, कांच से बनी चीज़ें आदि। तो ऐसी वस्तुओं का प्रयोग अगर हम कम करें तो उनकी ख़रीद भी कम ही होगी फिर, और ख़रीद कम होगी तो वो पर्यावरण, उन चीज़ों का जो मैन्युफैक्चरिंग है, उन चीज़ों को जो बनाना है फैक्ट्रीज़ में, वो भी कम होगा। और फिर ये चीज़ें जो हमारे पर्यावरण को इतनी हानि पहुंचाती हैं, हानि भी कम होगी फिर, क्योंकि प्लास्टिक, पॉलीथीन, कांच, ये सारी चीज़ें हम पहली WORKSHEETS में भी कर चुके हैं ना कि ये पर्यावरण को इतना नुकसान पहुंचाती हैं, ये सालों दर साल पड़ी रहती हैं और ये डिकम्पोज भी नहीं होती, ठीक। तो इनकी जगह हम दूसरी चीज़ों का इस्तेमाल कर लें, कपड़ों से बने थैले यूज़ कर लें, है ना। तो हम ऐसी चीज़ों की ख़रीद भी कम करें और प्रयोग भी कम करें। तो ये आपकी आपकी WORKSHEET थी बच्चों, इसे कंप्लीट करिए अच्छे से और अपने टीचर्स को सबमिट करिए। मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कोई डाउट है तो, और आपको ये वीडियो कैसी लगी, ठीक है, और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।